हेलो स्टुदेंट्स वेलकम तो दिस चैनल आम यूर मैठ्स टिचर तोड़े हम क्लास 10th सीबीस सी एंसाइटी बुक चैप्टर पेर अफ लीनेर इक्वेशन इन 2 वेरियबल एक्ससाइज 3.6 क्वेशन वन पार्ट 6 हो यहां पर हम सॉल्व करेंगे इसके पार्ट 1,2,3,4,5 को हम प्रिमियस वीडियो में सॉल्व कर चुगे आप उन्हें भी वोच कर देंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके यह क्वेशन पर अभी यहां पर देखें यह जो आपको लिनेर इक्वेशन गिवेशन के फ़र्म में नहीं है तो हम पहले उसे लिनेर इक्वेशन में कनवर्ट करेंगे angel form आपकी जोग होती है वो होती है a1x plus b1y plus c1 equals to 0 and a2x plus b2y plus c2 equals to 0 ठीक है आप इस फ़र्म में इंको क्या करेंगे convert करेंगे थीक है इसxy को हम इसके divide में send कर देंगे तो यहां पर देखें क्या हो जाएगा आपका 6x plus 3y divide xy equals to 6 और इसका यहां पर इसको भी वैसे ही हम कर लेंगे यहां पर देखें यह हो जाएगा आपका 2x plus 4y divide xy equals to 5 अभी देखें इसका जो part 5 हमने solve किया था सेम वैसे ही यह आपका बन गया है ठीक है equation अभी हम same question 1 part 5 की procedure को follow करेंगे and equation को solve करेंगे ठीक है अभी हम क्या करेंगे split कर देते हैं तो 6x divided by xy plus 3y divided xy equals to 6 इसको भी split कर देजे 2x divided xy plus 4y divided xy equals to 5 यहां से देखें अभी क्या होगा आपका y से y cancel x से x cancel out y से y cancel x से x आपका क्या होगा cancel out होगा ठीक है अभी आपका remaining देखें क्या यहां से बचता है यहां से बच्चेगा 6 into 1 upon y plus यहां से 3 into 1 upon x equals to 6 this is your equation number यहां से देखें क्या बच्चेगा 2 into 1 upon y plus 4 into 1 upon x equals to 5 this is your equation number 2 अभी भी यह आपके linear equation की general form में नहीं है so अभी हम क्या करेंगे let करेंगे ठीक है let कर लीजिए let 1 upon x equals to u and 1 upon y equals to v ठीक है तो यह से हम क्या करेंगे put करेंगे now putting 1 upon x equals to u and 1 upon y equals to v in equation 1 and 2 we have let's see what we have हमारे पास क्या है इसको put करने के after put कर देजे यहां पर देखे 6 1 upon y के replace पे v put करना है तो v plus यहां से 3 1 upon x के replace पे u तो यह हो जाएगा 6 v plus 3 u equals to 6 this is your equation number 3 equation number 3 यहां पर भी put कर लिजे 2 into 1 upon y के replace पे हम put करने वाले हैं v तो directly v put करते है ठीक है यहां से plus 4 into 1 upon x के replace पे u equals to 5 this is your equation number 4 ठीक है अभी यह आपकी completely linear equation में convert हो गया है ठीक है तो अभी हम क्या करेंगे इसको by elimination method solve करेंगे आप किसी भी method से solve कर सकते हैं जो भी आपको साज लगता है ठीक है from equation 3 and 4 by elimination method ठीक है यह आपकी equation number 3 है and equation number 4 2v plus 4u equals to 5 this is your equation number 4 ठीक है अभी देखें दोनों ही equation में हम किसको eliminate कर सकते हैं u को तो नहीं कर सकते हैं क्योंकि दोनों के यह 3 4 की table में नहीं आता है 4 3 की table भी नहीं आता है but 2 6 sorry 6 2 की table में आता है right तो हम क्या करेंगे इस equation को 3 से multiply कर देंगे और यहाँ पर 2 3 6v हो जाएगा ठीक है तो इसको क्या करेंगे हम 3 से multiply कर देंगे multiply कर लिजे हैं आप दे कि first equation में हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं 3u equals to 6 इसको 3 से multiply कर रहे हैं तो 3 2 6v plus 3 4 12u equals to 3 5 15 okay but अभी भी यह आपका क्या है cancel नहीं होगा क्योंकि positive है अब भी क्या करेंगे sign change करेंगे इसको negative कर देंगे positive यह भी negative हो जागे positive negative हो जागे अभी यहाँ पर देखे एक one time मैं और लिख देता हूं यह 6 6v रहेगा plus 3u equals to 6 यह minus का 6v minus 12u equals to minus 15 टेक हैं अभी देखे आपका plus minus 6v 6v cancel out हो गया ठेक है यहां से देखे माइनस 12u plus 3v subtract हो जाएगा दिन minus 9u equals to minus 15 and plus 6 subtract करें दिन minus 9 ठेक हैं subtract कर लेंगे हमें यहां से चाहिए किसकी वैली यू की वैली चाहिए तो यहां से यू की वैली आपके पास कितनी आ गई आपके पास यू की वैली आ चुकी है यू की वैली वे कितनी 1 है अभी हम क्या करेंगे यू की वैली यू की वैली वन आपने फाइंड की है इससे हम equation number 3 में पूट कर देंगे now putting u equals to 1 in equation number 3 we get देखते हैं हमें क्या मिलता है equation number 3 में पूट करेंगे तो यहांसे 6 v plus 3 into u की वैली तो हमारे पास 1 ही है equals to 6 अभी देखिए यहांसे v की वैली चाहिए तो 3 को another side पर transform करेंगे कर देखिए 6 v equals to 6 minus 3 अभी देखिए यहांसे 6 v equals to 6 minus 3 this is 3 v की वैली चाहिए 6 को denominator भेज देंगे another side में तो 3 by 6 3 by 3, 3 to the 6 यहांसे जो आपकी v की वैली आ गई वो 1 by 2 ठेक है अभी हमने v और u की वैली को find कर लिया है अभी हम क्या करेंगे जो late किया था 1 upon x equals to u and 1 upon y equals to v यहांपे values को put कर देंगे तो हमने late किया था देखिए 1 upon x equals to u u की वैली हमारे पास से 1 तो यहांपे हम put करेंगे तो यह हो जाएगा 1 upon x equals to 1 डिवाइड में 1 लेंगे cross multiplication करा देंगे तो 1 इसको multiply करेगा 1 को तो 1 ही रहेगा x भी 1 को multiply करेगा तो x ही रहेगा x equals to आपके पास आगया 1 ठेक है यहां से आपके पास value आ गई है x की आपने x की value find कर देगे हमने let किया था 1 upon y equals to v तो v की value है आपके पास 1 by 2 put करेंगे यहां पर देखे 1 upon y equals to v की value 1 by 2 by cross multiplication ठेक है 2 इस 1 को multiply करेगा तो 2 ही रहेगा और y भी 1 को multiply करेगा तो y ही रहेगा तो y equals to यहां से कितना आगया आपके पास 2 आगया है ठेक है आपके पास x और y नो तोनो ही values आगया है ठेक है सो final answer हम यहां पर write करेंगे hence the solution of given equation is x equals to 1 and y equals to 2 ठेक है this is your final answer I hope आपको exercise 3.6 question 1 part 6 बहुत ही अच्छे से समझ में आगया होगा इफ आपको कोई भी doubt है तिन आप comment box में comment करके मुझ से पोच सकते हैं और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तिन प्लीज मेरे चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करने ना भूलें ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशन सब से पहले मिल से के ताकि आपको प्रेस करें